Hello friends, welcome back to my channel Candies kitchen. तो आज मैं आपके साथ Share करूँ कच्चे आलू से बनने वाला बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो चलिए इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने चार आलू को अच्छे से छीलकर इसे पानी के अंदर डाल दिया है ताकि ये आलू हैं जो काले नहीं पड़े। इसके बाद मैंने ली है प्लेट और साथ में लिया मैंने बारीक वाला ग्रेटर। कोशिश करें कि बारीक वाला ग्रेटर का ही यूज़ करें और इसके बाद इन आलू को हमें अच्छे से इस तरह कद्दूकस कर लेना है। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें बारीक वाले ग्रेटर का ही यूज़ करना है ताकि जो हम लच्छे बनाएंगे आलू के वो बारीक बारीक होंगे। जितने बारीक होंगे ये नाश्ता इजी तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा। तो सारे आलू को मैंने इस तरह अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। तो एक बाउल के मैंने लिया है पानी और जो हमने कद्दूकस किए थे आलू वो इस तरह इस बाउल के अंदर डाल देंगे और हाथ से मसलते हुए इसे एक से दो पानी से अच्छे से हमें वॉश कर लेना है ताकि जो आलू के अंदर जो स्टार है वो भी अच्छे से निकल जाए। तो बस मैंने इस तरह हाथ से मसलते हुए इसे एक से दो पानी से अच्छे से वॉश कर लिया और इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो भी मैंने निकाल लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे नमक। तो वन एंड फोर चम्मच इसमें मैंने डाला है नमक, साथ इसके अंदर डालेंगे जीरा। तो मैंने इसके अंदर कच्चे जीरा का यूज़ किया है, आपके पास भुना हुआ जीरा हो तो वो भी डाल सकते हैं। इसके बाद इसमें डालेंगे वन एंड फोर चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, साथ इसके अंदर डालेंगे हरी मिर्ची, थोड़ी सी हरी मिर्ची डाली है, साथ इसके अंदर डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे चार चम्मच अरारोट पाउडर। अगर आपके पास अरारोट पाउडर ना हो तो आप चावल का आटा या फिर नॉर्मल आटा भी डालकर इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो चार आलू मैंने लिए हैं तो उसके हिसाब से मैंने चार चम्मच इसके अंदर डाला है अरारोट का पाउडर और इसे हमें अच्छे से इस तरह मिक्स कर लेना है। तो इसे मैंने चम्मच से मिक्स करने के बाद इसे हाथ से अच्छे से मिक्स कर लिया ताकि जो सारे मसाला हमने डाले हैं वो भी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो बस इस तरह हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद इस बैटर को हाथ पे लेके हम नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही ईजी तरीके से हमारा जो नाश्ता है वो इस तरह बनकर तैयार हो जाएगा। तो इसी तरह बाकी के जो नाश्ता है इसे भी हम इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह मैंने जो बाकी का नाश्ता है इसे भी इस तरह बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए मैंने गैस पर रख दिया कढ़ाई, इसके अंदर डाला है एक चम्मच ऑयल। ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं करना है, बस एक चम्मच ऑयल में ही हम इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेंगे। जो नाश्ता हमने बनाया था वो धीरे धीरे कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। एक बार में जितना माए उतना नाश्ता डाल दें और इसे धीमी आंच पर अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। इस तरह मैंने एक से दो मिनट के लिए इस नाश्ते को धीमी आंच पर अच्छे से पका लिया। तो इसे पलटकर हम दूसरी तरफ से भी अच्छे से इसे ऑयल के अंदर इस तरह फ्राई कर लेंगे। ये जो नाश्ता है खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। जब मैंने इस नाश्ते को घर पे बनाया तो मुझे इस नाश्ते को दोबारा बनाना पड़ा क्योंकि ये इतना टेस्टी बना था। तो ये लीजिए हमारा जो टेस्टी सा जो कच्चे आलू का जो नाश्ता है वो बनकर तैयार हो चुका है। इस तरह से कढ़ाई से हम निकाल लेंगे।
लग रहा है ना बढ़िया सा। तो इसके बाद जो नाश्ता बचा हुआ है इसे भी हम इसी ऑयल के अंदर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ध्यान रखें कि इसे धीमी आंच पर ही पकाना है क्योंकि हमने कच्चे आलू का यूज़ किया था ताकि ये अंदर से भी पक जाए। तो बस हमें इसे धीमी आंच पर अच्छे से इस ऑयल के अंदर फ्राई कर लेना। जब कलर चेंज हो जाए तो इस तरह हमें ऑयल से बाहर निकाल लेना है। इस तरह मैंने सारे जो नाश्ता है वो बनाकर तैयार कर लिया है। तो आपको मेरी Kacche Aalu ka nashta कैसे लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आप इस नाश्ते को कब बना रहे हैं वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और Share करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।